Bollywood actress Ayesha Jhulka को सुपरहिट Film जो जीता वही सिकंदर के लिए जाना जाता है। हालांकि आज वो कई सालों से फिल्मी दुनिया से दूर है, लेकिन 90 के दशक में उन्होंने कई बड़े स्टार्स के साथ पर्दे पर रोमांस किया। आयशा ने अपने एक इंटरव्यू में इस बारे में कहा भी था कि उन्हें बाद में ऐसे ऑफर्स नहीं मिले जिससे वो फिल्मों में कम बैक कर पाती। बहुत ही कम लोगों को इस बात की जानकारी है कि आयशा ने सनी देओल के साथ Film नरसिम्हा की शूटिंग शुरू कर दी थी, लेकिन इस Film से उन्हें बाहर कर दिया गया था। आयशा ने अपने इंटरव्यू में इस बात का जिक्र करते हुए कहा था कि जब उन्हें इन फिल्मों से बिना किसी रीजन के रिप्लेस किया गया था तो उन्हें बहुत दुख पहुंचा था। आयशा ने अच्छा काम पाने के लिए कई सालों तक इंतजार किया। हालांकि कुछ समय के बाद ही उन्हें Aamir Khan के साथ Film जो जीता वही सिकंदर मिली, जिसने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया। करियर की ऊंचाइयों पर पहुंचकर आयशा ने अपनी मर्जी से फिल्मों से ब्रेक लिया। वहीं आयशा ने Film रोजा, फूल और कांटे जैसी फिल्मों के ऑफर भी डेट्स की वजह से ठुकरा दिए थे। जब आयशा से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि उन्हें अपने किसी फैसले पर कोई अफसोस नहीं है।